ग्रोजी पंडित सभा का आयूजन किसलिए होता है और इस बार कभ होना है कहां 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 के पंडित इसमें भाग ले रहे हैं अभी तिथी का निवधारन नहीं क्या गया है वैसे निदेशक के पदपर हम हैं हम नहीं थे आये हैं तो 25 मई से लेकर 25 अप्रील से लेकर 30 अप्रील के मद्ध में कोई तिथी का निवधारन करेंगे इसमें यह होता है जो हमारे विश्विद्यला का जो अपना गनना है उस गनना के आधार पर जितने भी पंचांकार हैं वो महाविर पंचांकार हो गंगापुल के पंचांकार हो मिथला पंचांकार हो चाहें बीच यू के हिंदू विश्विद्यला के पंचांकार हो सब को आमंतरन किया जाता है यहां विदेश में नेपाल के भी विद्वान हैं वो लोग भी अपना पंचांग लेकर आते हैं अगर किसी परकार का संदेह किसी पंचांकार को होता है वो लोग प्रशन उठाते हैं और उनका समाधान सास्त के विधिश के अनुसार किया जाता है जो प्रमानिक बाते कही गई है रिशी वचन कहा गया है उसी के आधार पर जो हैसो गरना किया जाता है इस पार कहा कहा के मतलब पंडित सब आने की संभावना है मैं नेपाल के और बिहार के तो लगभग दस-पंचांकार हैं तो आते ही हैं और बियाच्यू के भी बंगाल से भी क्या कहते हैं आसाम से उन लोगों को भी आमंतरन जाता है तो सब अपना सुर्धानुसार वहां समलित होते हैं और वहां समलित होकर अपना जिनको जो जिग्यासाय होती है वो पंड किया जाता है उसका समाधान भी किया जाता है